जैश्री कृष्णा आप सभी को रक्षा बंदन की धीरो शुब कामना है आज मैं आपके लेकर आउए एक ऐसी आहसान सी मिठाई की रेस्पी जिसे आप रक्षा बंदन पे बनाके चटपट तैयार कर सकते हैं और साथ ही आप इसे वरत में भीखा सकते हैं तो बहुत यूनिक सब्सक्राइब अपर व्याओ करते हैं वीडियो शूरू करने से पहले आप मेरी चैनल कोस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो चली आसां सी मिठाई बरफिक रैस्पी बनाना शू करते हैं तो आज हम मनाएंगे मोंफळी से यहां पर हम case form लेंगे 250 difficult one मूंफली एक कप क Même पर रखेंगे और मूंफली को अच्छी तरीकी से भोण लेंगे For अब इसा करते हुता है Download मुंफली चल जाएगी और अच्छे से पकेगी गैस को मीडियम स्लो के करके इसी तरीके से लगातार चलाते हुए मुंफली को भून लें जब छिलके आसानी से निकलने लगेंगे ना तब समझे कि हो चुका है पर अभी अच्छे तरीके से नहीं निकल रहा है तो अभी मिने और भूनेंगे हमारे आज के जो मिठाई के रैस्पी है ना बर्फी कि उसमें किसी भी तरीके से कोई भी ट्राइफूड नहीं डाला है और नहीं घी डाला है बहरी आसान तरीका है तो प्लीज आप वीडियो को पूरा देखें तो गैस स्लो कर देंगे और यहां पर हम लें जो हमें इस मिठाई में चाहिए तो यहां पर हमने लिया है एक चौथाई कप गोड़ हमारे आज की वर्फी गोड़ से बनेगी तो यह देसी गोड़ है और यह मैं जब काऊ गई थी नहीं तो लेकर कि आए थी और साथ ही आ लेंगे एक चौथाई कप खजूर तो खजूर किसी भी कप से नापने के लिए काटोरी एक ही रखे साथ हम लेंगे खजूर का पीज तो यहां पर हमने 3 चमच खजूर का बीच लीए से हलका सा एक मिनट के लिए हमने से भून लिया था स्रिफ हम आज यही ड्राइफूर में डालेंगे भागि यहां पर काजू बदाम की स इसकुछ भी हमने आने ही डाला है थो चली यहां पर एक नड़ तक से अच्छी तरीके से भून ले उसके बाद ही वर्फी में बनाने में ले तो ये हमारी मुफली भी अच्छी तरीके से भून गई है तो गैस स्लो कर देंगे तो धीरे-धीरे मुफली भून जाती और ये अस सारे मौमफली को निकाल लेते हैं मौमफली के चिलकी निकालने के लिए ना तो आपको पुरी तरीकी से मौमफली ठंडा करना है और ना ही गरमी जब वह हलकर गरम रहे तब ही आपको इस तरीकी से मौमफली को हाथों से रगड़ रगड़ के इसके चिलकी निकाल लेने तो द निलेंगे और र्यसन में याफ डड़े निकल जाएंगे और शहीं कि गया सिर्ट शैना किका और यह ने कुछ इस तरीके है चलत शर्य के निकल लेंगे शहीं इसी तरीके से हम सारे मौफली के चिलके निकाल लेंगे इसमें जो बाकी है उन्हें अच्छे तरीके से मलेंगे चिलके निकल जाएंगे और अगर कुछ चिलके रह जाते हैं मौफली के तो आप बिल्कुल भी परशान नहीं होगा तो जितना आसाने से चिलके निकलते हैं क्लेट 방ने लोगे बिलुर रहन debit क bashके लिए गरें अरंचेश को इनकाल दोनि ल 25 पर यह पूम्फने हैं Fahrenheit क्लेट आदे लेगे तो पहले हम सारे चिल पेगा साथ करदेंगे समड़े कि उसके बाद हम यहां पर प्रस्टेर अर्मप्ले को बिलू बहुत जादा आप इन्हें लगाता ना चलाएं पर्जल मोर पे चलाएं कुछ सेकंड के लिए ओन करें मिक्सर और आफ करें तो इस तरीके जब आप करते हैं तो कुछ इस तरीके का मॉमफली का पॉडर बनकर के तयार हो जाता है यह देखें ना बहुत जादा बारी हो ना द यहाँ पर हम डालेंगे जो हमने ग्रेर किया था नारील सुखह नारील उसे डालेंगे साथ ही डालेंगे यहाँ पर मिल्क पॉपडर 2 चमश का फीड़ता है कि दस रूप का प्एक deep डाला है कि यह पूरे तरीके अलिए अगर आपकिशना है तो ही डाले तो सब को हम अगर आपको मी रैस्पी पसंद आती हो उसे शेयर करना ना भूलें और वीडियो को पूरा देखें साथ ही आप हम डालेंगे थोड़े से एक चम्मक जितना थैर भूजी के बीज आप यहां पर ड्राइफूर भी अपने पसंद से डाल सकते हैं तो शेलिए यहां पर आज हम बिना घी के बना रहे हैं तो एक कड़ाहे रिखेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप ताजा मलाई आप मलाई की जगा घी भी ले सकते हैं चार चमच तो यहां पे घर की ताजा मलाई ली है चार चमच गैस की फ्लेम मीडियम ही रखें और यह देखिए हमने जो यह खजूर किसमिस नहीं है तो गुड की मातरा बढ़ा दे तो यहां पे देखिए जैसे एक उबाल आता है ना मलाई में यह हम खजूर को डाल देंगे कैस आपको इस समय स्लोही रखना है धीमे ही रखना है और सबको मलाई में अच्छे तरीके से मिला देना है तो बस इसम से मिला लेंगे मलाई में कजूर के साथ यहां पे हम डालेंगे देसी गुड्दुड की यह पैचान होती ही कि वह हल्का चॉकली कटि कलर का होता है तो आप इस चीज़ का ध्यान देए जब भी आफ मार्केट में देशी गुण मांगे तो आपको यह ब्राउन कलर का ही मिलन को दिमा ही रखे देश बिल्कुल भी ना करें गर आप तेश करते हैं तो यह चलने की पूरी चांसिस है तुछ इसी तरीकी से हम सब को अच्छे से बनाकर तयार कर सकते यह एक पेस्ट सा बन के तयार हो गया है देख रहे हैं न कुछ इस तरीके से बस इसके बाद हमें इसमें डालना है जो हमने मुफली रून करकी रखी थी और साथ इसका पॉडर बना लिया था तो बस kicking allло देना है جैस दीमा माइफ्थे और सब लगातार चलते हुआ अच्छी तरे के से मिला लें अभी कुछ भी मांदस्थ ऐसंने आसने कि अद्यार यह पर यह बाता सुप आ देना है उप्षण आज हम रखेंगे एक ट्रे में तो आज हमने जैसे काजू बदाम पिस्ता यूस नहीं किया है कुछ भी ट्राइफूर्ट तो यहां पे आज हम डाले खर्भूजे का पीज यह भी बहुत ज्यादा स्वाधिस्ट और हेल्दी तो क्या कहने तो इस तरीके से आप जिस भी बरतन में आपको बर्फी जमानी है उसमें आप इस तरीके से कर्भूजे का बीज डालने वर्फी का डो डाल देंगे उसे अच्छी तरीके से पैला देंगे तो आप इस जिसका ध्यान दें कि आपको बस इस तरीके से डिब्बे में रखते जाना है और उसके बाद उपर से प्ले सावन का सौंग मार है और सभी बहन भाई व्रत रहेंगे तो इसलिए हमने सुचा क्यों ना एक बहुत ज्यादा व्रत की हेल्डी टेस्टी और यमी सी बर्फी की रैस्पी शेयर की जाएं इसे बनाना भी आसान है और सभी उसे खा सकें क्योंकि व्रत है तो व्रत में आप इस और इसकी सामाकरी भी कम से कम है तो चली यहां पर बर्फी को अच्छे तरीके सम सेट कर देते हैं और आप इसे रख दे 15-20 मिट के लिए फिस में या फिर रूम टमप्रेचर पे जब वह अच्छे तरीके से ठंडी हो जाए उसके बाद ही काटे पर यहां पे मैं 5 मिट के ब अगर आपको जल्दी हो और टाइम में तो आप बाहर यह अच्छे तरीके से रूम टमप्रेचर पे आने दीजिए उसके बाद ही बर्फी काटे तो चली यहां पर मैं आपको काट की दिखाती हूं अभी बहुत ज्यादा नरम और सॉफ्ट है यकीन माने हेल्दी तो बहुत के लिए रैस्पी है तो चली यहां पर भी देख रहें आपका आपको शेप नहीं आ रहा है और यह मैंने आपको काट की दिखा रहें दिख रहें कितनी यम्मी टेस्टी सी कम बहनेत हो कम से कम समान में आप इस तरीके से स्वाधिस्ट वर्फी साथी हेल्दी भी वर्फी मन के तैयार करें उमिद है आपको हमारी आजकी बसला है आप सबीको रक्षा वंधन की देरे यह बहुत कामना आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप मेरे चैनल स्वाधगरसा को सुस्क्राइब कर दें अगर आपको मेरे रास्पी पसंद आती हो तो प्लीज शेयर करना ना भोले चलने मिलते हैं गौर रेस्पी के साथ तर्टक अपना ख्याल रखें आप सभी को फिर से रक्षा बंदन की धेरो शुब काम नाएं है पिर रक्षा बंदन थैंक्स फॉर वाचिंग